एक दौर था जब अनंत सिंह और नीतीश कुमार गहरे दोस्त हुआ करते थे, फिर दोनों के रिश्तों में खटास आई। अब एक बार फिर अनंत सिंह के चहेते नीतीश कुमार हो गए हैं। 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव जब हुआ था तो अनंत सिंह राजद के टिकट से चुनाव लड़े थे और जीत हासिल की थी। ए के फोर्टी सेवन मामले में अनंत सिंह बेऊर जेल में बंद है और उनकी विधायकी चली गई। एक बार फिर मोकामा में उपचुनाव होने वाला और आमने सामने अनंत सिंह और ललन सिंह है। लगातार दोनों की ओर से दावा वादा किया जा रहा है कि हमारी जीत होगी, लेकिन जिस प्रकार से लगातार मोकामा दंगल में अनंत सिंह अनंत सिंह के जो समर्थक है वो लगातार उनका कहना है कि इस बार जो 6 नवंबर को जो रिजल्ट आएगा रिकॉर्ड तोड़ कहीं ना कहीं रिजल्ट आएगा। तमाम हमारे साथ जो अनंत सिंह के समर्थक है वो मौजूद है, उनसे बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि कौन किस पे भारी पड़ेगा, कौन किसे पटकनी देगा। एक बात बताइए, अनंत सिंह की पत्नी इस बार मैदान में, ललन सिंह की भी पत्नी मैदान में, लगातार दोनों की तरफ से दावा वादा किया जा रहा है कि हम जीत रहे हैं, हम जीत रहे हैं, किधर की हवा चल रही है?
जी जी। जी जी। देखिए, सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से मोकामा की जनता को हम धन्यवाद देना चाहते हैं कि जिस दिन चुनाव जो इलेक्शन का ऐलान हुआ था उसी दिन रिजल्ट भी आउट हो गया था। इस बार उनको कुछ कहने की जरूरत नहीं है। जो रिकॉर्ड पिछला अभी तक है विधायक जी का, उसका रिकॉर्ड इस बार टूट गया। खाली एक औपचारिकता बाकी है, इलेक्शन होगा और सर्टिफिकेट लेना जाकर बाकी है। जनता में खाली विधायक जी का हम लोग संदेश देने जा रहे हैं, उनका जो आता है पैगाम हम लोग मिलते हैं जाकर और जो बताते हैं उसी को हम जनता के बीच में पहुंचा रहे हैं।
नहीं तो ललन सिंह, जिस प्रकार से ललन सिंह की पत्नी है, लगातार बीजेपी से उनकी पत्नी को उम्मीदवार बनाया गया है सोनम देवी को, उनका कहना है कि इस बार तमाम चीजें बदल जाएगी और अनंत सिंह का जमानत जब्त हो जाएगा और उनका साम्राज्य जो है वो खत्म कर दिया जाएगा, मुगालते में ना रहे।
सबसे सबसे पहले आपको बताते हैं, देखिए भाजपा का मतलब है भारत जलाओ पार्टी, समझे, भारत को जला कर रखना है। युवा का कोई यहाँ पर नरेंद्र मोदी जी बोले थे कि हम ये रोजगार दे रहे हैं, यहाँ से सभी के अकाउंट में पंद्रह पंद्रह लाख रुपया आएगा। किसके किसके अकाउंट में आया पंद्रह पंद्रह लाख रुपया? कौन कौन सा किसान के? बाढ़ का और बाढ़ अनुमंडल और पटना डिस्ट्रिक्ट के कौन कौन किसान के पास आया है जिसमें पंद्रह पंद्रह लाख रुपया और किसके किसके घर में नौकरी मिल गया? हम आपको बताते हैं, जो बोल रहे हैं कि साम्राज्य खत्म कर देंगे, उनको अभी सपना देखने दीजिए। साम्राज्य यहाँ था ही नहीं। जनता को विधायक जी भगवान समझते हैं। भगवान को जैसे हम लोग पूजा करते हैं, विधायक जी जनता को भगवान समझकर पूजा करते हैं। अब जनता ही विधायक जी का भगवान है। चुनाव जीत चुके हैं, इसमें कहीं किंतु परंतु नहीं है, सिर्फ सर्टिफिकेट लेना बाकी है। छह तारीख को हम लोग जा कर के सर्टिफिकेट लेकर के आएंगे और भारी कितना हुजूम हम लोग गए, ये पूरे देश को संदेश हम मैसेज देंगे।
देखिए कुछ और भी लोग हैं। देखिए बीजेपी कह रही है कि इस बार का भूमिहार जो है वो बीजेपी के साथ है और जो रिजल्ट आएगा तीन नवंबर को जो वोटिंग होगी, छह नवंबर को जो रिजल्ट आएगा, लगातार बीजेपी के जो बड़े नेता हैं वो मोकामा में कैंप कर रहे हैं और सूरजभान सिंह ने कहा है कि इस बार की जो हवा चलेगी वो बीजेपी की हवा से तमाम जो महागठबंधन है, जो अनंत सिंह है, वो भी उड़ जाएंगे।
सबसे पहले आपके चैनल के माध्यम से आपको बहुत बहुत बधाई। हम जन अधिकार पार्टी से हैं, पप्पू यादव के पार्टी से।
अच्छा, पप्पू यादव की पार्टी से है,
हिंदुस्तान के इतिहास में आपको बता देना चाहते हैं कि हिंदुस्तान के इतिहास में मोकामा का जो दंगल होने जा रहा है, जो दंगल शुरू हो गया है, लगभग 243 विधायक पूरे बिहार में है। उसमें एक अनंत सिंह ऐसे विधायक हैं जिसमें 40 मीटर और 4 मीटर का जो कुर्ता पहन के जाता है, रिक्शा चलाने वाला जाता है, वही सोफा पर बैठता है जिस सोफा पर 5 मीटर जो कुर्ता पहन के जाता है नेता, कोई मंत्री, कोई विधायक, कोई उनके कुटुंब, कोई परिवार, कोई भाई भतीजा, उसी सोफा पर बैठाते हैं जनता को। ठेला जो जिस पर खुद बैठते हैं, रिक्शा चलावे वाला हो, टमटम चलावे वाला हो, टेम्पू चलावे वाला हो, किसान हो, मजदूर हो, ढाड़ी हो, दुसाध हो, कहार हो, धानु,
मतलब जीत रहे हैं, अनंत सिंह जीत रहे हैं ना?
जीत गए, जीत रहे नहीं,
जीतने का सुन लीजिए, सुन लीजिए,
नहीं आ, आपके
जीत हो गई।
अरे अनंत सिंह जीत गए, आपको मिठाई खिला दिए, बस
ना ना
सुन लीजिए।
अब तय एकदम तय करना
बोलिए।
बोल नहीं दिए, हम लोग क्षेत्र से घूम के आ
ही है कि अब अंतर कितना से
नहीं नहीं, लेकिन
रहे हैं सब जगह।
जीतना है।
बीजेपी एक आरोप लगा रही है, बीजेपी एक आरोप लगा रही है कि मोकामा में सिर्फ अपराधी रहा, सत्रह साल कुछ काम नहीं किए।
हाँ
ये
जो आरोप लगा रहे हैं उससे बड़ा अपराधी कोई है?
वो बच्चा चोर है, बच्चा चोर है, वही अपराधी बोलेगा।
जो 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 आपको आरोप लगा रहे हैं उनसे बड़ा नहीं, बीजेपी से
नहीं, हम नहीं लगा रहे, बीजेपी लगा रहे, हम क्यों लगाएंगे?
अरे देख,
उससे बड़ा जिस जो उनका कैंडिडेट है उससे भी बड़ा कोई अपराधी है।
आ रहे हैं आपके।
देखिए इतिहास खंगालिए, पीछे का पन्ना उलटिए, पता चल जाएगा कि अपराधी कौन है।
ये पता कीजिए कि कितना बच्चा गायब हुआ है, ये भी पता कीजिए, वही कैंडिडेट गायब किए हैं।
देखिए कुछ और भी लोग हैं।
इधर बात कीजिए ना पहले।
हाँ बताइए बताइए, बोलिए।
हाँ बोलिए, क्वेश्चन कीजिए।
मोकामा व्यवसायियों का गढ़ था, सुन लीजिए, मोकामा व्यवसायियों का गढ़ था, वहाँ एक से एक मारवाड़ी रहते थे,
हाँ
और सब चल गए,
सब चल गए। वहाँ जो भूमिहार की बात करते हैं, भूमिहार आज डंड डंडी और तराजू लेके
अरे जब से विधायक जी आए तभी से अमन चैन है मोकामा में, नहीं तो कोई उपाय नहीं था मोकामा में।
शांतिपूर्ण है, अमन चैन है, अमन चैन है ना कोई
मोकामा में सिर्फ ए के फोर्टी सेवन और बाजार से वसूली यही था। जब से विधायक जी विधायक बने
यही ललन सिंह और सूरजभान सिंह है,
क्या क्या बोलिए?
मोकामा का,
यही ललन सिंह और सूरज भान के फोर्टी सेवन और सैंतालीस का राज चलाता था। अब विधायक विधायक जी जब से मोकामा इन किए हैं, खदेड़ के भगा, खदेड़ के
तब से ये सब बंद हो गया।
सब
सब अमन चैन।
भगा है उसको।
बंद है, अमन चैन है, देखिए मोकामा में जितने फैक्ट्री था
तो इस बार तो और रिकॉर्ड तोड़ जीत होगा, क्योंकि नहीं
रिकॉर्ड
एक लाख
नहीं सुन लीजिए, विवेका पहलवान जी का आशीर्वाद भी अब अनंत सिंह को मिल गया है,
जीत हो गया। विवेका पहलवान जी का आशीर्वाद है ही, वो तो उनके घर के एक मेंबर ही सदस्य है, तो उनका तो आशीर्वाद रहे, एकदम रिकॉर्ड तो
तब तो रिकॉर्ड तोड़ जीत होगा।
एक लाख से पार।
जीत होगा। पूरे बिहार में संदेश जाएगा कि मोकामा का विधायक जीता था कितने।
ललन सिंह को कुछ कहना चाहिएगा?
ललन सिंह को हम क्या कहना चाहेंगे, ललन बाबू अब ये हम वो तो उनसे पूछिए कि कितना वोट आ रहा है उनको।
कितना वोट आ रहा है उनको? नहीं तो आप लोग आकलन किए होंगे ला, लाख के पार जमानत जब्त होगा।
हमको अरे यहाँ पर उन जमानत जब्त हो गया, कोई कुछ वोट
जमानत जब्त होल है।
एक बात आपको बता देते हैं,
कुछ नहीं है।
हारी बिल्ली मुंह नोचे, यही कहानी होगा, हार के बोल रहा है।
एक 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 सुन लीजिए, जब पहलवान विवेका पहलवान की बात की है तो विधायक जी चार हज़ार पाँच हज़ार वोट से जीतते थे, दस हज़ार वोट से जीतते थे। जब विधायक जी के साथ पहलवान जी आए तो पैंतीस हज़ार वोट से जीते, अब डबल हो गए।
अरे अभी तो पूरा महागठबंधन ही है साथ में, अभी तो एक लाख पैंतीस हजार
महागठबंधन है।
अब इस बार रिकॉर्ड तोड़ होगा।
होगा।
विरोधी का थर्मामीटर का पारा बढ़ रहा है, जाके देखिए, ताबड़तोड़ थर्मामीटर का पारा बढ़ रहा है।
विवेका पहलवान जी साथ आ गए और सीधे तौर पे कह दिया इस बार एक लाख के पार।
अरे विवेका पहलवान जी साथ हैं तो उसका असर माने क्षेत्र में दिख रहा है। इस माने नीलम देवी के साथ पाँच हजार लोग वोट मांगने के लिए घूमते हैं। आप बीजेपी वाले को पास कोई एजेंडा नहीं है, सिर्फ जय श्री राम, हर हर मोदी, घर घर मोदी। देखो बीजेपी वालों, देखो बीजेपी वालों, देखो ये राम का नाम बदनाम न करो, राम का नाम बदनाम न करो। ऐसे ही झूठ मूठ का कोई इनके पास कुछ नहीं है, एजेंडा नहीं है, सिर्फ बदनाम करते हैं और ये कहते हैं कि कोई विकास नहीं, बहुत कुछ हुआ है और रिकॉर्ड मत से जीतेंगे नीलम देवी।
देखिए सीधे तौर पे जो कल तक अनंत सिंह और विवेका पहलवान जानी दुश्मन थे, अब एक इन एक आ चुके हैं और एक आने के बाद जो छह तारीख के जो नतीजे आएंगे मोकामा दंगल में, जो लगातार अनंत सिंह का जो जीत का सिलसिला है, जो विजय रथ है, वो बदस्तूर जारी रहेगा। और देखना दिलचस्प होगा कि छह तारीख को जब नतीजे आते हैं कौन किसको मात दे पाता है और किसके सरताज जाता है, ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन अनंत सिंह के समर्थकों ने साफ कर दिया है कि बस छह तारीख को औपचारिकता बाकी है, ऐलान बाकी है। रोहित, Natraj News, पटना।